नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपके अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचार्य। धनु राशि यानी सेजिटेरियस राशि की बात करते हैं तो 2024 की बात करते हैं, kaisa rahega 2024, नया साल आपका 2024। हर किसी की उम्मीदें हैं, अरे हमारा जो भी समस्याएं 2023 में हमने फेस करी हैं, अब 2024 में तो बिल्कुल छूना भी नहीं चाहते उन समस्याओं को हम, और ना ही हमारी ज़िंदगी में कोई भी समस्या आए। सपना हर कोई यही ले रहा है, लेकिन 2024 में ग्रहों की स्थिति क्या कह रही है और किस राशि वालों को अटेंटिव भी रहने की ज़रूरत है। करियर के लिहाज से कुछ चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है। करियर में सबसे पहले हम अपने पराक्रम को, मेहनत के भाव को देखते हैं, फिर दशम भाव की कंसर्न होता है, लग्न का कंसर्न होता है, फाइनेंस का कंसर्न होता है। तो बहुत सारी चीज़ें देखने के साथ साथ हम पहले सबसे पहले ये देखते हैं कि पराक्रम भाव हमारा कैसा है, मेहनत करवाएगा या नहीं कराएगा। हमारे पराक्रम भाव पर शनि की दृष्टि होने से कहीं ना कहीं हमारी चीज़ों को डिले करा देगा ये। लेकिन वहीं गुरु का भी जब रोल आ जाता है तो वहाँ पे कहते हैं कि डिले तो हो रहा है पर काम मिल जाता है। डिले कराएगा, काम में दिक्कत जो है वो नहीं आने देगा, काम करवाएगा, मिलेगा आपको काम। काम मिल रहा है, सबसे अच्छी बात है। थोड़े थोड़े हर्डल्स तो हर किसी की ज़िंदगी में है, थोड़ी थोड़ी रुकावटें तो हर किसी की ज़िंदगी में, ऐसा ही कुछ सिचुएशन, यानी रुकावटें भी आएंगी, देरी भी हो सकती है, हर्डल भी हो सकता है, एट the end आपको काम दिला देगा। तो जुपिटर आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर रहा है इस मामले में कि कितने भी समस्याओं के बाद आप काम करेंगे, आपको काम मिलेगा, आपको लाभ मिलेगा। तो कहीं ना कहीं गुरु आपके इस कुंडली के अंदर अशुभ प्रभाव को खत्म कर रहा है। और वहीं अगर कि हम शनि का देखते हैं तो 12वें भाव के साथ भी कंसर्न बन रहा है। और 12वां भाव हमारा क्या है, विदेश यात्राओं का। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि विदेश में काम करें, विदेश में हम कुछ, अ, स्पेंड करें, मनी स्पेंड करें, टाइम स्पेंड करें, घूम फिर करके आएँ। तो ऐसे बहुत सारी हर किसी की इच्छाएं रहती है कि हमारे 2024 में एटलीस्ट ये सारी इच्छाएं जो है वो आपकी अपनी पूरी कर सकें। तो हाँ, डेफिनेटली आप अपने घर से दूर जा कर के काम करने में ज़्यादा आप बेनिफिट हासिल करेंगे। तो विदेश यात्राओं के भी योग हैं, विदेश में आप काम भी कर पाएंगे, इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाह रहे हैं तो कर सकेंगे, क्योंकि जुपिटर सपोर्ट कर रहा है, शनि भी सपोर्ट कर रहा है वहां पे। लेकिन हमने कहा ना कि छोटी-छोटी रुकावटों से आप अपने मनोबल को कमजोर मत कीजिएगा। मनोबल अगर आपने हिलाया तो वहां आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है, तो अपने मनोबल को आपने स्ट्रांग रखना है। फाइनेंस की स्थिति की बात करते हैं, 2024 में फाइनेंस kaisa rahega आपका? भाई फाइनेंस के ऊपर तो हमारी बहुत सारी चीज़ें, हमारी खुशियाँ, हमारी डेवलपमेंट, हमारा घूमना, हमारी चीज़ें खरीदना, लग्जरीज खरीदना, ये सारी फाइनेंस का ही तो मामला है। पैसा है जेब में तो आप जाकर के शॉप के अंदर से कुछ भी खरीद लीजिए, पैसा नहीं है तो प्लानिंग करते रहिए कई कई सालों तक, तो प्लानिंग ही करते रहेंगे या खरीद भी पाएंगे। गुरु का बारहवें भाव के साथ संबंध, और सबसे बड़ी बात है कि गुरु का धन के कारक का संबंध है, तो विदेशों में जो आप काम करेंगे वहां से आपको पैसा भी मिलेगा और साथ के साथ भाग्य भी साथ दे जाएगा। थोड़ा सा डिले जरूर होंगी चीजें, थोड़ा सा हर्डल्स जरूर आएंगे, एट the end आपका काम भी होगा, आपके पैसे में भी बढ़ोतरी होगी। इनफैक्ट बहुत सारे लोगों का एक रुझान आजकल अगर हम देखते हैं तो शेयर मार्केट की तरफ ज़्यादा जा रहा है, तो बहुत सारे लोग शेयर मार्केट में अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो आपके लिए सेजिटेरियस वालों के लिए, धनु राशि वालों के लिए, अ, 2024 में शेयर मार्केट आपको काफ़ी सपोर्ट करने वाली है। लेकिन हाँ, वहाँ ध्यान रखिएगा, ऐसे नहीं कि किसी ने कहा हमने कहा तो आपने फटाक से जाकर के पैसा लगा दिए। छानबीन करना, अटेंटिव रहना, बहुत, अ, ब-, किसी किसी की सलाह, एक्सपर्ट की सलाह लेकर के करना। तो अगर आप एक सिस्टम से आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको 2024 में सपोर्ट मिल सकती है, यानी आपका फाइनेंस का जो सिस्टम है वो बहुत अच्छा हो सकता है। अगर हम हेल्थ की बात करते हैं तो हेल्थ को लेकर के आपको खास करके अटेंटिव भी रहना है, नज़रअंदाज नहीं करना है, इग्नोर नहीं करना है हेल्थ को। लेकिन वहीं आपका अगर के बहुत समय से अगर आपको कोई प्रॉब्लम चल रही थी, कोई बीमारी चल रही थी जिसके ऊपर आपने इतना पैसा स्पेंड किया है और उसके बाद बीमारी ठीक भी हो गई बट फिर से वो बीमारी जाग चुकी है, हाँ डेफिनेटली उसके ऊपर इन्वेस्ट ज़रूर होगा, बट यहाँ पे आप बीमारी से राहत पाते हुए भी नज़र आ रहे हैं, यानी पैसा तो ज़रूर लगेगा, धन खर्च भी होगा, बट एक रिलीफ, एक रिलैक्सेशन आपको मिलेगा ताकि उस बीमारी से आप बाहर निकल पाएंगे जो काफ़ी समय से आप झेलते हुए नजर आ रहे थे। प्रेम संबंधों की बात करते हैं, प्यार की बात करते हैं, तो डेफिनेटली आपका पार्टनर आपको काफ़ी सपोर्ट करता हुआ नजर आ रहा है, आपके इमोशंस को भी समझेगा, आपके ऊपर अपने इमोशंस नहीं थोपेगा, आपके साथ एक अच्छा बॉन्ड क्रिएट करेगा। बट हाँ, कई बार क्या होता है कि सामने वाला व्यक्ति बहुत अच्छा होता है लेकिन आपकी तरफ से कुछ कुछ चीज़ें जो है प्रॉब्लम कर रही होती हैं, तो आप थोड़ी सी इधर उधर की 10 जगह की समस्याएं लेकर के अपने रिश्तों के बीच में मत लाइएगा, क्योंकि रिश्तों में खराबी होने की संभावनाएं बन रही है because of आपकी नेचर, आपके बिहेवियर से, आपके, अ, बहुत ज़्यादा पॉजेसिव रहने के कारण, या फिर बहुत सारी चीज़ों को आप, अ, जैसे ना इकट्ठी कर ली और जब भी मिले तो बस वहाँ पे पूरी खोल दी चीज़ें। तो कई बार आपको थोड़ा सा शांत रहने में, थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल करने से ही आपकी चीज़ें जो है वो संभल सकती हैं। तो आपने यहाँ पे थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोलिंग करनी है। 2024 में कुछ चीज़ें देखिए आपके अंदर बदलाव करने की ज़रूरत दिख रही है। पारिवारिक स्थिति की बात करते हैं कि आपकी फैमिली लाइफ कैसी रहेगी। सो राहु का चौथे भाव के साथ संबंध, राहु का फोर्थ हाउस के साथ संबंध, ये आपके अंदर ना इतनी डिलेमा की सिचुएशन क्रिएट कर देगा कि आप शक्की होने लगेंगे, आप नेगेटिव होने लगेंगे, आप बढ़ चढ़ करके लड़ाई में हिस्सा लेने लगेंगे। यानी आपको कंट्रोल करना है तो यहाँ सामने वाले पे ऊपर मत डालिएगा हर चीज़ कि सामने वाला ही आपकी सारी चीज़ें ठीक कर दे। आपको यहाँ बदलाव करने की ज़रूरत है, आपको थोड़ा सा अपने आप में चेंजेस लाने की ज़रूरत है। हाँ, डेफिनेटली फोर्थ हाउस के साथ राहु का जब संबंध होता है तो कहते हैं आप इन्वेस्ट करें तो वो भी ज़रा सोच समझ करके करें, बट आपको फ़ायदा भी दे देता है। हाँ, डेफिनेटली कोई भी काम है सोच समझ करके ही किया जाता है, बट आपको यहाँ पर एक सपोर्ट मिलती हुई नज़र आ रही है घर की, कि घर आपका बन सकता है, यानी जुपिटर के साथ कुछ अच्छा कंसर्न बनते हुए नज़र आ रहा है और वहाँ आप अपनी प्रॉपर्टी खरीद पाएंगे। प्रॉपर्टी खरीद तो लेंगे लेकिन प्रॉपर्टी में कुछ डिस्प्यूट्स भी होंगे, बट हाँ कई सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पे आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं पर डिस्प्यूट हो गया। अब सारी चीज़ें अगर हम सोचेंगे कि एक ही जगह मिल जाएंगे तो ऐसा तो स्वाभाविक नहीं है, कुछ ना कुछ समस्याएं जो हैं हमारे जीवन के साथ लगी ही रहती हैं। तो जो गलत फहमी अगर क्रिएट होंगी, चाहे प्रॉपर्टी खरीदने में, चाहे काम में, चाहे बच्चों के साथ, चाहे परिवार के साथ, वो आपकी वजह से होंगी। तो यहाँ सिर्फ और सिर्फ 2024 में जो ज़्यादा कंट्रोल करने की ज़रूरत है वो आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है, अपने आप कंट्रोल करने की, अपनी एनर्जीज को अच्छा करने की ज़रूरत है। अगर आप इन सारी चीज़ों के ऊपर वर्क करेंगे तो 2024 को आप बेटर बना लेंगे। अदरवाइज़ आप इतना क्लमजी कर देंगे कि आपको लगेगा कि सामने वाला गलती कर रहा है, बट गलती आपकी तरफ से हो रही होगी। तो चूक नहीं होने देनी है, तो आपने यहाँ संभलना है ज़रूरी। उपाय की बात करते हैं तो आपको पुखराज रत्न धारण कर लेना चाहिए। हाँ, आप कर सकते हैं क्योंकि आपके राशि के स्वामी भी गुरु हैं और गुरु मार्गी भी हैं और गुरु का राशि परिवर्तन भी होगा, तो यहाँ आपको काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। यानी आपके अंदर खुद के अंदर एक समझ आ सकती है कि नहीं, हम चीज़ें गलत कर रहे थे, हमें यहाँ थोड़ा सा बदलने की ज़रूरत है। क्योंकि बदलाव कोई फोर्सली कराता है तो वो कोई नहीं करना चाहता, लेकिन जब आप स्वयं समझते हैं कि हाँ अगर मैं छोटा सा ये बदलाव कर लूँ तो शायद मेरी ज़िंदगी अच्छी हो सकती है और बेटर हो सकती है और अच्छा राइज कर सकते हैं, तो वहाँ आपके अंदर थोड़ा सा बदलाव की स्वयं की ज़रूरत है। गुरुवार के दिन आपको चना और गुड़ ये ज़रूर मंकीज़ को डालना चाहिए। और साथ के साथ अगर आप केले का पेड़ अपने जहाँ भी मंदिर में घर के आसपास कहीं लगा है तो उनकी पूजा करना और वहाँ पे एक हल्दी वाला थोड़ा सा जल डाल करके अर्पित करना, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर इस उपाय को करते हैं तो 2024 को आप बैलेंस कर पाएंगे, आप समझदारी से इस साल को चला पाएंगे और फिर अपनी सारी अच्छी चीज़ों को समेट पाएंगे। सो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिएगा।
हर राशि वाले आपके लिए स्पेशल वीडियोस हम लेकर के आए हैं, हर एक इंडिविजुअल राशि 2024। तो बहुत सारी वीडियोस अभी और भी बाकी हैं, सारी वीडियोस को ज़रूर देखें, शेयर कीजिएगा, मेरी आने वाली हर वीडियो को ज़रूर देखें। नमस्कार, और बहुत अच्छे से अपने 2024 को अच्छे से खुशनुमा बनाने का आप प्रयास कीजिएगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए, मेरी आने वाली हर वीडियो को ज़रूर देखें। खुश रहें, स्वस्थ रहें, पॉजिटिव रहें। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।